अगर आपके पास आधार कार्ड है और आपने 2015 के पहले आधार कार्ड बनवाया था तो एक बहुत जरूरी सूचन आपके लिए है कि आपको अपने आधार में डाकुमेंट अपडेट करना होगा चाहे ये काम आप किसी आधार सिवक केंदर पे जाके करवा ले या आप चाहे आधार बनवाने वाले लोगों को अपनी जानकारियां अपडेट करानी होगी ये इस पेपर में जो दिया गया है यहाँ पे जानकारियां अपडेट कराने का मतलब यानि की डाकुमेंट आपको अपडेट करना है 2015 के पहले जितने भी आधार बनाए गये थे उनमें डाकु अपडेट करना होगा, चुकि 2015 के पहले के आधार में डाकूमेंट अपडेट नहीं किये गए थे, यह काम आप खुद घर बैठे कर सकते हैं, कैसे करेंगे अपने लैपटॉप से या अपने मोबाइल फोन से अपने कम्पूटर से खुद कर सकते हैं, इसका पूरा में हम ऐसी वीडियो आपको देते रहें, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे, सबसे पहले आपको UIDI का पोर्टल खोल लेना है इस तरह से, यह लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, uidi.gov.in और इसके बाद आपको यहाँ पर माई आधार वाले आपसन पर आप क्लिक करेंगे, और यहाँ से आपको मिल जाएगा Update Demographic Data and Check Status, इस वाले लिंक पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, या directly यही लिंक पर आप क्लिक कर लेंगे, आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यह लिंक डाल दूँगा, और इसके बाद आप अपना आधार इस CAPTCHA को आप डालेंगे, और फिर OTP सेंड करेंगे, गैज ऐसे आधार काड़नारक जिनके आधार में मोबाइल लंबर लिंक नहीं है, वो किसी UCL सेंटर पर यानि जो Demographic Update सेंटर है, आपके छेतर में CC के दौरा चलाए जा रहे हैं पूरे भारत वरस में, या किसी आधार स से वक्के इंदरे, वहाँ पर जाके आप आराम से अपडेट करा सकते हैं, वहाँ पर OTP का कोई चक्कर नहीं होगा, बट अगर आप अपने घर से करना चाहते हैं, तो आपको OTP सब्मिट करना पड़ेगा, तो यहाँ पर CAPTCHA गलत हो गया था, इसलिए, यह error आ गया है, और पर SEND OTP करेंगे, फिर OTP यहाँ पर आ गया है, और OTP डालेंगे अपने आधार में आप लॉगिन हो जाएंगे, इसी तरीके से अगर आप M-Aधार अप्लिकेशन डाउलोड कर लेते हैं, तो वहाँ पर भी सेम प्रोसेस आपको करना पड़ जाएगा, और इस तरीके से हम य यहाँ पर डाकुमेंट अपडेट का आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा होगा, इस वाले आपसन पर आपको क्लिक करना है, फिर यहाँ से Next करना है, और सारी गाइडलाइन प्रोसेसिंग आपको बताया गया है, कि यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको यह और इस step में आपको document second step में upload करना है तीसरे step में आप से 25 रुपीज यहां पे साफ साफ UIDI के portal पर दिया गया है कि 25 रुपए आपको यहां पे pay करना होगा document updation सुल्क के रूप में फिर next करेंगे गाईज और यहां पे आपका detail पूरा जो UIDI में registered है जो आपका नाम वो पूरा सो हो जाएगा जैसे यहां पे जो name है जो data birth है जो address है वो सब कुछ यहां पे आ रहा है और यहां पे आपको verify करना है हां मैं verify करता हूँ कि ऊपर का जो detail है वो मेरा सही है और उसी के अनुरूप में document submit करने जा रहा हूँ फिर नीची आप आ जाएंगे और यहां से आपको ध JPG, PNG and PDF मैं आपको suggest करूँगा PDF बना करके upload करें बहुत जल्दी आसानी से upload हो जाएगा JPG में अगर आप upload करने लगेंगे तो हो सकता है थोड़ा सापको परिशानी का सामना करना पड़े इसलिए अगर आपका JPG में हाए document तो online JPG to PDF converter में आप online ही इसे कर सकते हैं आप किसी JPG website पे जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखा दे रहा हूँ JPG to PDF इस पर किलिक करेंगे यहाँ पर पहले वाले ही option पर किलिक करके अपने file को select कर लेंगे JPG file को और उसके बाद फिर convert to PDF कर देंगे आपको PDF मिल जाएगा और फिर वही PDF आपको यहाँ पर upload कर देना होगा अब guys आप देने के आजा रहे हैं document आपके पास क्या है यहाँ पर बहुत सारे option आ जा रहे हैं इन में से क्या आप दें जैसे एक general जो प्रमाडपत्र होता है निवास प्रमाडपत्र सभी लोगों के पास आसानी से बन जाता है domicile certificate वही आप बन वाले या आपको बास bank passbook है या कोई भी इन में से जितने भी आपको list of document दिख रहे हैं इन में से कुछ भी आपके पास है वो document आपके आधार के अनुरूप होना चाहिए बिल्कुल उसी को आप इस option में से वो चीट select कर लेंगे और अगर आपके पास ID उसमें होनी चाहिए फोटो जरूर लगा होना चाहिए यह बिल्कुल mandatory है यह आपको ध्यान रखना है तो यह मैंने select कर दिया क्योंकि मैं यहाँ पर निवास लगाने वाला हूँ यह OK कर देंगे इसके बाद यहाँ से आप अपलोड कर देंगे continue to upload और फिर यह मैंने PDF बना भी दे रहे हैं नेम अपना मैच करवाने के लिए और वही डाकुमेंट आप address के लिए दे रहे हैं तो मैं दुबारा से सेम डाकुमेंट यहाँ सेलेट कर ले रहा हूँ इस तरीके से यह माल लेजी आप नेम में pen card देना चाहते हैं तो उपर वाले में यहाँ जो पी वो आ कि कोई दिक्कत नहीं आएगी कि मैं एक डाकुमेंट यहाँ लगा रहा हूँ तो एक डाकुमेंट यहाँ दूसरा लगाना पड़ेगा और इस तरीके से आप यहाँ पर agree कर लेंगे I hereby give my consent इसको next कर लेंगे और फिर ok करेंगे यह जो processing हो रहा है इस processing का मतलब है simply कि document update किया upload हो रहा है जो आपके system में था वो upload हो गया अब देखे document upload हो गया दोनों के दोनों document इसलिए अब यहाँ पे payment के लिए आप से कहा जा रहा है तो यहाँ पे payment के लिए आप accept करेंगे make payment करेंगे और इसके बाद आपको payment के लिए redirect किया जाएगा यहाँ से आप चाहें तो net banking से wallet से या UPI से तो मैं simply यहाँ UPI select कर ले रहा हूँ फोन पे मैं यहाँ पे select कर ले रहा हूँ और फिर यहाँ पे phone पे का अपना ID आप डाल देंगे या जिस भी तरीके से आप payment करना चाहें payment के बहुत सारे options हैं फिर verify करेंगे और फिर proceed करेंगे जैसे यह proceed करेंगे आपके mobile phone पे यह payment को accept करने के लिए और गाइज इस तरह से यह payment success हो गया और यहाँ से आप acknowledgement डाउनलोड कर सकते हैं यह acknowledgement आ जाएगा और आप इसे चाहें तो PDF में save कर सकते हैं इस process में maximum 5 minute लगने हैं यह आप जरूर कर लीजएगा अपने इस रुपे deduct होना है इस process में यह 2015 के पहले जिन लोगों की आधार बनाए गये थे उन में करने की जरूरत है उनके बाद वाले जो आधार बनाए गये है 2015 के बाद उन आधार में यह प्रक्रिया करने की जरूरत नहीं है आशा करता हूँ यह वीडियो आपको informative लगा होगा अ